Hello everyone, guys, my name is Vineet Kankariya. I am your con teacher at this wonderful channel MBA Wallah by PW. तो गाइज एक क्वेश्चन हमेशा आपके दिमाग में रहता है कि सर MBA तो करना है, सर टॉप बी स्कूल से करना है, सर हमारा ड्रीम बी स्कूल डिसाइडेड है, सर हमारा ड्रीम IIM डिसाइडेड है, हमें वहीं से करना है और उसी के हिसाब से अब हमारी जोर शोर से मेहनत शुरू हो गई है। लेकिन एक क्वेश्चन दिमाग में आता है सर कि कौन से स्पेशलाइजेशन में MBA करें। अब आपका यहाँ तक तो पॉइंट सेट है कि कैट देनी है और कोई कोई मोमेंट्स आपको देनी है, कौन सा आपने ड्रीम कॉलेज देखना है, वो आपका सब डिसाइडेड है ना कि भाई मेरे को ये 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 सारे कॉलेजेस चलेंगे। लेकिन सर इसमें जाने के बाद कौन सा स्पेशलाइजेशन करना चाहिए? अगेन बहुत से स्टूडेंट्स का वो भी सॉर्टेड है, वो भी सॉर्टेड है, है ना, लेकिन मेजोरिटी स्टूडेंट को ये डाउट आता है गाइज, और उसी के रिगार्डिंग आज का ये वीडियो है और बहुत ही शॉर्ट एंड स्वीट रहने वाला है। सो यस, सबसे पहले तो यार आपके दिमाग में क्वेश्चन आता है सर हमने कौन सा करना चाहिए वो पहले बताओ, मतलब कौन सा स्पेशलाइजेशन बेस्ट है, कैसे सिलेक्ट करना है वो तो हम डेफिनेटली देखेंगे, how to choose MBA specialization, in fact ये पॉइंट ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लेकिन पहले तो आपके दिमाग में ये आता है सर कैसे सिलेक्ट करना है क्यों बोल रहे हो, हमें सिर्फ बता दो कौन सा स्पेशलाइजेशन बेस्ट है, हम बस वही कर लेंगे, है ना। यानी which specialization is best for you, which MBA specialization is best for you. So guys एक चीज़ याद रखना, जो Specialization top बी स्कूल्स आपको दे रही है वो सारे बेस्ट है। इनफैक्ट आप ट्रेडिशनली बात करो तो MBA किसमें होते थे, marketing, finance, HR, IT, operations, जो आज भी है, जो आज भी और आज भी बूम में है, ठीक है। लेकिन तब इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट वैसी थी। आज अगर कोई नए स्पेशलाइजेशन आप देख रहे हो जैसे कि data science, MBA in agri business management, MBA in rural development, sports management, entrepreneurship, तो गाइज ये सब चीज़ों में अगर आप देख रहे हो, हॉस्पिटलिटी मैनेजमेंट बहुत बूम में, तो गाइज अब ये जो स्पेशलाइजेशन आए हैं ये क्यों आए हैं, इंडस्ट्री रिक्वायरमेंट है, है ना। यानी जो marketing, finance, HR, IT, operations वो तो है ही, साथ में ये सारे स्पेशलाइजेशन भी आ गए और ये सब अपने अपने जगह बेस्ट है, फाड़ू है बिल्कुल, ठीक है, जिसमें आपका करियर बेस्ट होना ही है। तो ये तो आप टेंशन लो ही मत सर, इतने स्पेशलाइजेशन है उस कॉलेज में जहाँ पे हमारी एडमिशन हुई है या होने वाली है, अब इसमें से कौन सा करे सर नहीं समझ रहा तो आप ही बता दो कौन सा बेस्ट है, है ना। तो बेस्ट तो सब है यार, इनफैक्ट वो लाए गए हैं इसीलिए क्योंकि वो बेस्ट है। ऐसा तो कोई क्राइटेरिया है नहीं कि आपको इतने इतने स्पेशलाइजेशन रखना ही है तो ये आप इंस्टीट्यूट चला सकते हो और इसलिए ज़बरदस्ती कोई भी स्पेशलाइजेशन चला रहे हैं, नहीं। पहले चार में काम होता था, अब अगर इतने बढ़ गया है तो क्यों? क्योंकि ये रीज़न, ये सिंपल रीज़न है, ये इंडस्ट्री की रिक्वायरमेंट, और जैसे जैसे रिक्वायरमेंट बढ़ेगी आने वाले दिनों में आप और भी ज़्यादा स्पेशलाइजेशन देखोगे। तो गाइज ये क्वेश्चन से तो आप बिल्कुल छुटकारा पा सकते हो, विच स्पेशलाइजेशन इज बेस्ट. जो भी स्पेशलाइजेशन आज की तारीख में जो भी टॉप बी स्कूल आपको दे रही है, सब स्पेशलाइजेशन अपनी अपनी जगह बेस्ट है। नाउ अब सेकंड क्वेश्चन आपके दिमाग में आता है सर कैसे चूज करें फिर, how to choose MBA specialization. Sir हमें ये बता दो कि वो कौन-कौन से पॉइंट्स है जो हमने अंडर कंसिडरेशन, यानी ये सोचना चाहिए एक स्पेशलाइजेशन सिलेक्ट करने से पहले। मतलब हमने चिट्ठियां डाल दी सारे स्पेशलाइजेशन की और एक चिट्ठी सिलेक्ट करी, अरे भाई एचआर का नंबर आ गया, चलो एचआर कर लेते हैं, ठीक है। ऐसा नहीं करना है, ऑफकोर्स ये तो आपको भी पता है, है ना, या अक्कड़ बक्कड़ बम्बे वो नहीं।
बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है गाइस जो आपको कंसिडर करने होते हैं कोई भी MBA specialization को सिलेक्ट करने के लिए, और वो कौन-कौन से पॉइंट है बस इसकी चर्चा हम करेंगे। जैसे मैंने कहा बहुत शॉर्ट और स्वीट वीडियो रहने वाला है, लेकिन बहुत काम का ये वीडियो रहने वाला है। So yes guys, points under consideration. सबसे पहला पॉइंट आता है योर इंटरेस्ट। योर इंटरेस्ट है ना भाई, इंटरेस्ट के ऊपर तो कभी मत जाना, जस्ट भेड़ चाल मत करना कि भाई सब उधर जा रहे हैं इसलिए मैं वहां जा रहा हूँ, या मेरे भाई ने इधर किया था वो यूएस में, मेरे बहन ने वहां किया था वो कनाडा में है इसलिए मैं भी इसी स्पेशलाइजेशन में कर लूँगा। नहीं, हो सकता है उनका इंटरेस्ट था इसलिए उन्होंने अपना पूरा जी जान लगा दिया उसमें, ठीक है, और इसीलिए आज वो अपने बड़े सही मुकाम पे है। लेकिन आपको गाइज अगर सही से करना है तो पहले अपना इंटरेस्ट देखो, भेड़ चाल का हिस्सा मत बनो, है ना। अगर एम एस धोनी आज भी जब रिटायर हो गया सारे फॉर्मेट से, बस आईपीएल खेल रहा है, फिर भी जब ग्राउंड में आता है तो जो चेयरअप धोनी के लिए होता है, अपोनेंट टीम के भी जो फैंस होते हैं, है ना, वो भी उसके लिए चेयरअप करते हैं। सिंपल रीजन, क्योंकि भाई उसने अपने पूरे इंटरेस्ट से अपनी जी जान न्योछावर कर दी स्पोर्ट्स के लिए। मान लो अगर वो टीसी बन के ही रह जाता, ठीक है, जो उसका इंटरेस्ट नहीं था, देखी होगी आपने एम एस धोनी मूवी, तो आज धोनी धोनी ये सुनने मिलता हमें? बिल्कुल नहीं मिलता गाइस, सिंपल है ना। तो अपने इंटरेस्ट को, अपने पैशन को फॉलो किया तो यस, आपको पहले तो अपना इंटरेस्ट समझना है कि यार आपका इंटरेस्ट किस चीज़ में है। लाइक आपको नंबर्स में मज़ा आता है, या आपको किसी से कम्युनिकेट करने में मज़ा आता है, निगोशिएशन में मज़ा आता है, या आपको पब्लिक स्पीकिंग में मज़ा आता है, है ना, टीम लीडिंग में मज़ा आता है, आपको टेक्नोलॉजी में ज़्यादा मज़ा आता है, है ना, टेक्निकल चीज़ों कोई कोई होता है काफ़ी टेक्नो सेवी होता है, इसको टेक्नोलॉजी कोई भी नई टेक्नोलॉजी है तो उसको सीखना होता है, है ना। कोई कोई बिल्कुल रिलक्टेंट होते हैं कि नहीं यार, यार ये नई नई टेक्नोलॉजी क्यों आ रही है, अभी तो बड़ी मुश्किल से इसको सीखा था अब ये आ गया, है ना। तो और कोई कोई काफ़ी टेक्नो सेवी होते हैं कि नहीं बस आने दो हम तो सीखेंगे। तो गाइज आपको ये चीज़ समझना है कि आपका कौन सा इंटरेस्ट है, कौन सी चीज़ आप पैशन मानते हो, ठीक है। कि किसी किसी को यार देखो, जैसे मैंने कहा स्पोर्ट्स मैनेजमेंट बहुत बूम कर रहा है, बहुत कम इंस्टीट्यूट है जो प्रोवाइड करती है, लेकिन किसी को अगर उसमें इंटरेस्ट है और उसी में अपना करियर करना चाहते हैं, जैसे कि जो लीग्स आजकल नई नई लीग्स आ चुकी है, premier league, Indian premier league और बहुत से कबड्डी देख लो, काफ़ी स्पोर्ट्स को अब पहले जैसा नहीं रहा है कि बस हर गली में क्रिकेट ही खेला जा रहा है। आज भी क्रिकेट बूम पे रहना भी चाहिए, लेकिन आगे भी बाकी स्पोर्ट्स भी आगे आ रहे हैं और उस वजह से ये फील्ड भी बहुत बूम में है, ठीक है। तो यस गाइज, आपको अपने इंटरेस्ट को, अपने पैशन को पहले तो समझना है कि क्या है, भेड़ चाल का हिस्सा नहीं बनना है। So your interest. Second अगर आप देखो, check your strength. Again one and the same thing, strength मतलब बस जैसे कि आपको नंबर्स में बिल्कुल समझता ही नहीं है, एक का दो, दो का एक, कैसे तो आपने अच्छी से मेहनत करके, अ, MBA में एडमिशन ले तो ली है, लेकिन आपको नंबर आपको पढ़ना पसंद ही नहीं है, ये आपकी स्ट्रेंथ है ही नहीं। तो यार जहाँ पे नंबर्स का खेल होता है, जैसे कि फाइनेंस, बहुत न्यूमेरिकल, बहुत ही ज़्यादा प्रैक्टिकल क्वेश्चंस और बहुत ज़्यादा आगे भी नंबर, पूरी लाइफ नंबर्स के साथ खेलना है, और वो भी अचूक होकर, यानी बिल्कुल वहाँ गलतियों की गुंजाइश नहीं चाहिए।
है ना। तो यार जो स्ट्रेंथ आपकी नहीं है उसमें ज़बरदस्ती मत घुसो, जस्ट अगेन भेड़ का भेड़ चाल का हिस्सा नहीं बनना है। Then अगर आपको, आप थोड़े इंट्रोवर्ट हो, आपको थोड़ा सा पब्लिक स्पीकिंग का फोबिया है, तो ऐसे स्पेशलाइजेशन खासकर एचआर है ना, कंसल्टिंग, ऐसे स्पेशलाइजेशन मत लो जहाँ पर आपको पब्लिक स्पीकिंग करनी पड़े, आपको टी-, टीम को लीड करना पड़े, आपको सबको साथ में लेकर चलना पड़े, ठीक है। देन मार्केटिंग, अगर आप निगोशिएशन में बहुत ही कमज़ोर हो, है ना, मार्केटिंग में आपको यार हर चीज़ करनी है, निगोशिएशन करना है, सामने वाले को कन्विंस करना है आपके प्रोजेक्ट के लिए, आपके प्रोडक्ट के लिए, आपके सारे ओवरऑल जो भी सर्विसेज आप जिस कंपनी में जॉब कर रहे हो उस कंपनी के सर्विसेज आपको आगे क्या करना है, प्रमोट करना है। तो अगर उसी चीज़ में आप कमज़ोर हो तो यस अगेन अपने वीकनेस को बस वीकनेस ही मत रहने दो, उस पर काम करना ही है। अगर आप इंट्रोवर्ट है तो आपको एक्सट्रोवर्ट बनना ही है, अगर आप पब्लिक स्पीकिंग से डर रहे हो तो आपको स्टेज फियर को हटाना ही है। ओवरऑल मतलब एक आपका अंदर का जो, अ, फियर है उसको भगाना ही है। तो यानी वीकनेस को वीकनेस मत रहने दो, बट अगेन इन चीज़ों पे फोकस करो कि हाँ यार ये मेरा वीकनेस है, इस पर मैं काम करूँगा ज़रूर, लेकिन हाँ मैं इसको इंप्रूव करूँगा, लेकिन फिर भी मेरा इसमें इंटरेस्ट नहीं है, ये मेरा स्ट्रेंथ नहीं है, बट मेरी स्ट्रेंथ ये रही है बचपन से लेकर अब तक। ये तो आपको आपका पता है ना, किसी का क्या हो सकता है, किसी को नंबर में खेलना लिटरली पसंद है, है ना, किसी को ट्रैवलिंग पसंद है यार, तो ट्रैवलिंग पसंद है तो अगेन मार्केटिंग आपके लिए, अगेन कंसल्टिंग जॉब आपके लिए। किसी को ट्रैवलिंग बिल्कुल पसंद नहीं है तो फाइनेंस जॉब आपके लिए गाइस, ठीक है। तो ऐसे कई सारे चीज़ें फैक्टर्स होती है जिससे आप अपनी इंटरेस्ट, अपना स्ट्रेंथ डिसाइड कर सकते हो और उसके हिसाब से आप अपना, मैंने कहा ना Specialization सारे जगह अपने अपने जगह बेस्ट है। किसी इंस्टीट्यूट में इस Specialization का हाईएस्ट पैकेज रहेगा, किसी इंस्टीट्यूट में दूसरे Specialization का हाईएस्ट पैकेज रहेगा, ठीक है। सो गाइज अगेन ये बातों पे ध्यान रखो, क्योंकि आपको इस साल मतलब इस Specialization के साथ पूरी ज़िंदगी निकालना है। ऑफ कोर्स बहुत से लोग जॉब रोल स्विच करते हैं इन बिटवीन, लेकिन उनको क्या दिक्कतें आती है वो उनको पूछना। जस्ट गलती से गलत Specialization ले लिया और फिर बाद में पता चल रहा है कि यार यहाँ तो ये मैं स्टक हो चुका हूँ, कोई मज़ा नहीं आ रहा है, स्ट्रेसफुल, डिप्रेस्ड, ठीक है कि नहीं यार मज़ा ही नहीं आ रहा है, ये गलती से भेड़ चाल का हिस्सा था, ले लिया सबके साथ, अब तो मेरे को चेंज करना है। जॉब रोल छोड़ो, पूरा ओवरऑल प्रोफाइल तक चेंज कर लेते हैं, है ना। कंपनी छोड़ो, अपना डेजिग्नेशन छोड़ो, हर चीज़, मतलब किसी और फील्ड से बंदा आईटी से सीधा इवेंट Management में चला गया, है ना, आईटी में था इवेंट Management में चला गया। मेरे अपने एक फ्रेंड का एग्जांपल है, क्योंकि यार वो बंदा था ही उसके लिए बेस्ट था, परफेक्ट था। हमारे कॉलेज के भी सारे इवेंट इतना धांसू अरेंज करता था, लेकिन अगेन भेड़ चाल मास रिक्रूटर्स आए, लेके चले गए। बंदा पढ़ाई में भी अच्छा था, लेकिन वहाँ अगेन बस जॉब के लिए जो उसका टाइमिंग है कर रहा है उतना का जॉब करके फाइनली क्या हुआ, नाइन टू फाइव आ रहा है, nine to six, nine to seven job कर रहा है, अल्टीमेटली सैलरी वाली ज़िंदगी चल रही है, लेकिन मज़ा चला गया ना। और कुछ सालों के बाद पैसा जब आ जाता है, अच्छा खासा आना शुरू हो जाता है, तब लगता है यार लाइफ कहाँ है। और वही चीज़ के साथ अगर आप अपना प्रोफेशन फॉलो करो जो आपका पैशन है, जो आपका इंटरेस्ट है, तो फिर लाइफ भी, लाइफ के भी मज़े, पैसा भी आ रहा है, मज़े ही मज़े। ठीक है गाइस, तो यस अपने स्ट्रेंथ, अपने इंटरेस्ट को, क्योंकि पूरी लाइफ उसके साथ आपको गुजारनी है, फिर स्विच करना, वापस जीरो से स्टार्ट करना होता है। ठीक है, आज वो बंदा जिसका मैं एग्जाम्पल दे रहा हूँ बहुत सही कर रहा है अपने लाइफ में, लेकिन स्टार्ट उसको फिर से जीरो से करना पड़ा, वो भी काफ़ी सालों के बाद। ठीक है, जहाँ अच्छा खासा अर्निंग की आदत हो गई थी वहाँ जीरो से स्टार्ट करना बड़ा मुश्किल होता है गाइस, वो भी तब जब आपके ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, फैमिली रिस्पॉन्सिबिलिटी हो। Come on now your graduation background, yes ये भी मैटर करता है कि आपका ग्रेजुएशन किस स्ट्रीम में हुआ है, कहाँ से हुआ है, कॉमर्स में हुआ है, साइंस में हुआ है, इंजीनियरिंग में, इंजीनियरिंग में भी कौन सा स्पेशलाइजेशन है। अगेन नॉट नेसेसरी कि उसी से रिलेटेड जाओ, हो सकता है ना आपने ग्रेजुएशन में भी तो मिस्टेक कर दी होगी, आप बने हो कॉमर्स के लिए लेकिन आपने साइंस स्ट्रीम सिलेक्ट कर ली, या आप बने हो आईटी कंप्यूटर इंजीनियरिंग के लिए आपने मैकेनिकल सिलेक्ट कर लिया, ठीक है, प्रोडक्शन सिलेक्ट कर लिया, सिविल सिलेक्ट कर लिया, वहाँ भी गलती हो सकती है। लेकिन पहले तो ये अपने आप से पूछो कि जिस स्ट्रीम में मैं अपना ग्रेजुएशन कर रहा हूँ क्या मुझे मज़ा आ रहा है, है ना। अगर मज़ा आ रहा है यार, मज़ेदार है ये, इसी में अब मैं मैनेजमेंट रोल अगर देख लूँ एक बार, मैनेजमेंट रोल क्या होता है इसमें, तो और मज़ा आ जाएगा। तो बेशक फिर आप इसको कंटिन्यू कर सकते हो। फिर तो आपके सामने अपना खुद का एग्जाम्पल है, किसी और का एग्जाम्पल, खुद के एग्जाम्पल से बड़ा कोई एग्जाम्पल नहीं। आप अगर इस चीज़ में एंजॉय कर रहे हो, जो भी आप अपना ग्रेजुएशन परस्यू कर रहे हो, मान लो बीबीए इन फाइनेंस कर रहे हो, बीबीए इन मार्केटिंग कर रहे हो और उसी में आपको मज़ा आ रहा है और वो आगे आप एमबीए परस्यू करना चाहते हो, बिल्कुल करो। लेकिन अगर ग्रेजुएशन में आपसे, ग्रेजुएशन में समझ रहा है यार मैंने बीबीए तो कर लिया कंप्यूटर एप्लीकेशन में, लेकिन मज़ा तो नहीं आ रहा यार, करने के लिए कर तो लिया बस डिग्री सेक के लिए, for the sake of degree, लेकिन अब मज़ा नहीं आ रहा है। तो आपको अब यहाँ से उठना है कि नहीं भाई अब थोड़ा सा समझ के, क्योंकि now this is the last course जो अपनी लाइफ में करने वाला हूँ। पीएचडी करोगे बहुत अच्छा, लेकिन रेयरली कोई करते हैं, ठीक है। तो इसी के साथ आपको चलना है, मैं बार बार बोल रहा हूँ पूरी लाइफ, तो इसीलिए सही से अपना ग्रेजुएशन बैकग्राउंड देखो और उसको पूछो कि क्या मैं इसमें एंजॉय कर रहा हूँ। कोई कोई तो बहुत ही प्लेन होते हैं बैकग्राउंड जिसका आगे एमबीए में कोई मतलब नहीं है, है ना। तो फिर आपके लिए बाकी फैक्टर्स है, जैसे मैंने कहा इंटरेस्ट, आपका strength, then guys your family background, खासकर वो स्टूडेंट जिनको लॉन्ग लाइफ जॉब नहीं करना है, ना ही कोई दिमाग में स्टार्टअप की आइडिया है, लेकिन फैमिली बिजनेस ही इतना बड़ा है कि उसी को आकर ज्वाइन करना है, मतलब डिसाइडेड है कि बस मार्केट में तीन चार पाँच साल जॉब करना है, आटे दाल के भाव समझना है क्या होता है भाई प्रैक्टिकल एक्सपोजर, और फिर अपने बिजनेस में जुड़ना है क्योंकि बड़ा कारोबार है, लेकिन इसको और एक्सपांड करना है। तो यार आपके लिए एंटरप्रेन्योरशिप मैनेजमेंट है, आपके लिए काफ़ी चीज़। अगर मान लो आप ऐसे फैमिली बिजनेस से बिलोंग करते हो जहाँ पे इंडस्ट्रीज़ है, तो आप और जो सप्लाई चेन का थोड़ा सा वहाँ इश्यूज है, है ना, तो आप ऑपरेशन मैनेजमेंट में, सप्लाई चेन मैनेजमेंट में अपना एमबीए कर सकते हो। आपका business core supply chain related है, मान लो कोई लॉजिस्टिक बिजनेस है, तो आप लॉजिस्टिक बिजनेस के लिए अगेन सप्लाई चेन या ऑपरेशन मैनेजमेंट में एमबीए कर सकते हो। अगर आपका कोई ऐसा प्रोडक्ट है जो बहुत अच्छे बूम पे है लेकिन उसको आगे एक्सपांड करना है, उसको आउट ऑफ कंट्री रीच, मतलब अदर कंट्रीज में भी आपको एक्सपोर्ट करना है, तो आप आईबी में कर सकते हो, इंटरनेशनल बिजनेस में।
आप ऐसे या आप ऐसे बैकग्राउंड से हो जहाँ पे फैमिली बैकग्राउंड जहाँ टेक्नोलॉजी से रिलेटेड बिजनेस है, या आप खुद एक स्टार्टअप सोच रहे हो जहाँ पूरा टेक्निकल बैकग्राउंड काम आने वाला है, तो आप आईटी से MBA in system, MBA in IT कर सकते हो। तो यस गाइज, खासकर वो स्टूडेंट जो आगे स्टार्टअप का सोच रहे हैं या जिनका फैमिली बैकग्राउंड ही काफ़ी स्ट्रांग है और जिनको पता है कि भाई तीन चार पाँच साल बाद हमें आगे यहीं पे एक मैच्योरिटी लेकर हमें इसी को ज्वाइन करना है। जीरो से स्टार्ट करोगे तो हमेशा थोड़ा सा कुछ तो चीज़ें रह जाती है, है ना। तो इसलिए प्रैक्टिकल एक्सपोजर रह के इसी को ज्वाइन करना है। तो फिर आप उस हिसाब से सोचो कि आपके फैमिली में आपकी किस चीज़ की सबसे ज़्यादा रिक्वायरमेंट है या आपका फैमिली बिजनेस सबसे ज़्यादा किस चीज़ पे हैम्पर हो रहा है, वो चीज़ आप अपने आप में लेकर आओ, ठीक है, और फिर उसको सेटल करो। Next guys, long term career goal. Yes again आप अपने आप को, जैसे मैंने कहा कि अगेन आप अपने आप को आगे चलकर क्या देख रहे हो, किसी कंपनी का सीईओ के तौर पर देख रहे हो या अपने खुद के स्टार्टअप के ओनर के थ्रू देख रहे हो या अपने फैमिली बिजनेस में ही और बड़ा एक्सपांड लेवल पे ले जाने के लिए देख रहे हो, है ना। तो आपका लॉन्ग टर्म करियर गोल क्या है, उस हिसाब से आप अपना MBA specialization सिलेक्ट करो, ठीक है। आपको पता है कि मुझे आगे चल के लाइफ में यार मैं इतने सालों से अपने स्कूल में, कॉलेज लाइफ में यहाँ पे ये करते आया, मेरे को मज़ा आता था, आगे चलकर भी मुझे उससे रिलेटेड कुछ स्टार्टअप सोच रहा हूँ, एक्स वाई जेड कुछ भी हो सकता है, ठीक है, हर एक का अलग होगा, इसलिए मैं आप पर छोड़ रहा हूँ। और ये सिलेक्ट तो आपने करना है, हम बस आपको क्या दे रहे हैं, फैक्टर्स दे रहे हैं जो आपने बराबर से सोचना है। तो यस, आप सोचो कि आप अपने आप को कहाँ देखने देखना चाहते हो डाउन द लाइन टेन ईयर्स, दस साल के बाद, एज अ सर्विस में पूरी लाइफ। ऑफकोर्स ये भी किसी किसी की एक होती है यार कि नहीं सर बस कहाँ खुद का बिजनेस, टेंशन कौन पालेगा, किसी अच्छे से कंपनी में टॉप लेवल पे अगर चले जाओ तो क्या बुरा है, बिल्कुल सही है, हर एक की अपनी सोच और वो अपनी जगह सही होती है। तो भाई आपने वही सोचना है कि आप अगर अगेन वहाँ पे तो आप एकदम छोटे लेवल पे नहीं सोचोगे अपने आप को, एक बड़े लेवल पे सोचोगे। तो अगर वो आपका ड्रीम है तो वो भी किस चीज़ में आप ज़्यादा उस पर रिसर्च करो यार बड़े बड़े कंपनीज के जो सीईओ बनते हैं उनका बैकग्राउंड जनरली क्या होता है। अगर आप न्यूट्रल माइंडसेट में हो, आपका स्ट्रेंथ वीकनेस बोलो या आपका इंटरेस्ट बोलो, सबके प्रति बराबर है, है ना, कोई भेदभाव नहीं है। सर मेरे को ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा स्ट्रेंथ, मेरे को नंबर में भी मज़ा आता है, अगर नंबर नहीं हो तो भी मज़ा आता है, मैं पब्लिक स्पीकिंग में भी अच्छा हूँ, मैं कम्युनिकेशन में भी अच्छा हूँ, सर मैं निगोशिएशन पावर बोलो या ओवरऑल हर चीज़ में मैं अपने आप को ठीक ठाक समझता हूँ और धीरे धीरे मैं अपने इस चीज़ को इम्प्रूव करूँगा। बट मेरे को बताओ कि मेरा लॉन्ग टर्म गोल ये है सर, तो उसके लिए कौन सा बेस्ट स्पेशलाइजेशन होगा। तो रिसर्च करो कि बड़े-बड़े कंपनीज के जो सीईओ है वो कहाँ इस लेवल पे कहाँ से पहुँचे, कौन से स्पेशलाइजेशन के थ्रू पहुँचे, कौन से जॉब रोल के थ्रू पहुँचे, उन पे रिसर्च करो तो आपको पता चलेगा अच्छा यार ये करने से थोड़ा ज़्यादा इम्पैक्ट पड़ता है किसी भी इंडस्ट्रीज़ में, किसी भी एमएनसीज में।
इस स्पेशलाइजेशन को ज़्यादा बूम में रखा जाता है अगर लॉन्ग टर्म ग्रोथ देखना है तो, है ना। रिसेशन आता है तो इस रिसे-, इस जॉब को पर्टिकुलरली पहले निकाला जाता है, लेकिन अगर बूम आया तो कौन से जॉब को हम पहले रखते हैं, कौन से जॉब को मार्केट में ज़्यादा डिमांड है, रिसेशन में कौन से जॉब को सबसे पहले निकाला जाता है, सब चीज़ों पर रिसर्च करो। अगर आप न्यूट्रल हो तो आपको स्ट्रेंथ, इंटरेस्ट, ये सब चीज़ों में इतना आपने सोचा ही नहीं, नहीं सर ऐसा एज सच कुछ नहीं है, है ना। सबका ज़रूरी नहीं कुछ ना कुछ एक इंटरेस्ट होगा ही, या, अ, जिसको बहुत ही नंबर पसंद है और बाकी कुछ नहीं पसंद है, जिसको बहुत ही पब्लिक स्पीकिंग पसंद है बाकी कुछ नहीं पसंद, कोई कोई न्यूट्रल भी होता है। तो आप अपने आप का करियर गोल डिसाइड करो कि आप अपने आप को कहाँ देख रहे हो, या किसी स्टार्टअप का ओनर के तौर पे देख रहे हो तो वो स्टार्टअप भी तो डिसाइड होगा ना मन में। इतनी मैच्योरिटी तो ऑफकोर्स आ चुकी है ग्रेजुएशन तक आते जाते कि कौन सा आगे अगर बिजनेस करना भी तो किस चीज़ में करना चाहिए जो आपका एक इंटरेस्ट बन चुका है, और वो चीज़ के लिए सबसे ज़्यादा डिमांडिंग रोल क्या है। ठीक है, कोई अगर आप बिजनेस कर रहे हो तो उसके लिए तो आपको सबका नॉलेज होना ज़रूरी है, और इसीलिए बहुत से MBA में फर्स्ट ईयर आपको जनरली कॉमन ही होता है, सारे सब्जेक्ट का ज्ञान मिल जाता है, जिससे आपको स्पेशलाइजेशन सिलेक्ट करने में वो भी एक चीज़ बड़ी हेल्प करती है, है ना। लेकिन फिर भी अगर खुद का बिजनेस करना है तो आपको थोड़ा सा फाइनेंस का, मार्केटिंग का, हर चीज़ का नॉलेज होना ज़रूरी है। लेकिन उसमें भी आप जो बिजनेस सोच रहे हो उसके लिए सबसे कोर किस नॉलेज का रिक्वायरमेंट है वो सोचो और उस हिसाब से डिसीजन लो अपना specialisation. And guys next, use your network. Yes, सुना ही होगा आपने, your network is your net worth, है ना। आपका नेटवर्क ही आपकी नेटवर्थ है। तो बेसिकली आपके जो भी अच्छे, जो मैंने कहा ना, किसी को भी नहीं, कोई भी आप किसी को भी अरे गहरे को पूछ लोगे तो मतलब नहीं है। जो एक अच्छे मुकाम में अपने लाइफ में पहुंच चुके हैं, वो आपका रिलेटिव हो, भाई हो, बहन हो, दोस्त हो, सीनियर हो, जो भी हो, अंकल हो, उनको पूछो और उनसे उनसे सजेशन लो कि आप ये जो कर रहे हो आपने किस बेसिस पे सिलेक्ट किया था, है ना। और मैंने, मेरा ये ये सारा एक सिनारियो बताओ और मेरे लिए क्या बेस्ट रहेगा। तो अपने नेटवर्क को यूज़ करो गाइस, तो ये बड़ा हेल्प करता है। बट अगेन ये आपको सेकेंडरी डेटा है, आपका नेचर, आपका स्ट्रेंथ, आपकी वीकनेस आपसे ज़्यादा कोई नहीं समझ सकता। तो पहले तो आपने खुद से ये रिसर्च करना है, खुद से ये बातें करनी है, और एट द एंड आपके नेटवर्क का भी सजेशन ज़रूर लेना है, ठीक है। कभी कभी होता है ना कि हमें सिंपल सा जुकाम हो जाता है, फिर भी हम एक सेफ साइड डॉक्टर के पास चले जाते हैं, हमें पता है जुकाम है और पिछले काफ़ी सालों से हो रहा है, और तब हम हमें डॉक्टर हमेशा ये मेडिसिन सजेस्ट करता है, तो डायरेक्ट ना लेते हो आप फिर भी जा रहे हो, है ना, एक बार सजेशन सजेशन ले लेते हो, कोई कोई नहीं लेता है, ठीक है। तो लेना हमेशा बेटर है, लेना हमेशा बेटर है। And guys last but not the least, your own research, आपकी अपनी खुद की रिसर्च। मैंने अगेन कहा, जितना रिसर्च आप खुद करोगे ना, किसी को पूछ के वो उनका सिनारियो बता देगा उन्होंने कब किया था, तब सिनारियो अलग था, आज सिनारियो अलग है। हाँ, लेकिन उनके थोड़े से पॉइंटर्स दिमाग में रखना ज़रूरी है, वो कुछ ना कुछ आपको एक अच्छी चीज़ सिखाएंगे ही। लेकिन अपनी खुद की रिसर्च की, अब भाई आपका, जैसे मैंने कहा आप में से काफ़ी लोग न्यूट्रल है, सर इंटरेस्ट स्ट्रेंथ पता नहीं, शायद हो सकता है आगे चल के हमको नंबर में मज़ा आने लग जाए, अभी तो हम न्यूट्रल है, हो सकता है आगे हमें मार्केटिंग के सब्जेक्ट में मज़ा आने लग जाए, है ना, एचआर के सब्जेक्ट में मज़ा, टेक्निकल सब्जेक्ट में मज़ा आने लग जाए, तो क्या करना चाहिए? अरे भाई तो फिर आपके लिए खुद की रिसर्च शुरू करो। कैसे करें? सबसे पहले बुक्स, जाओ किसी लाइब्रेरी में या जाओ कहीं शॉप पे और बुक्स, आपको नेट है भाई आज की तारीख में, तो गूगल से आप सारे जिस भी स्पेशलाइजेशन को आप सिलेक्ट करो उसके अंडर में क्या-क्या सब्जेक्ट्स आते हैं आप सिलेक्ट कर सकते हो, आप देख सकते हो, और उससे रिलेटेड एक बेसिक बुक, बहुत एडवांस नहीं, एक बेसिक बुक लेकर आओ, पढ़ने की कोशिश करो। अभी मत करो, अभी कैट पे पूरा फोकस करो, लेकिन आपको भी पता है कि कैट से लेकर एडमिशन तक के भी आपके पास पाँच छः महीने एक्स्ट्रा होते हैं। कैट होने के बाद ये सब अप्लाई करो, फिर ग्रुप डिस्कशन, इंटरव्यू, उनकी तैयारी को ऑफकोर्स इतना टाइम नहीं लगता है, बस उसके लिए स्मार्टली उनकी क्या ट्रिक्स होती है जीडी की, पीआई की, और उसके लिए थोड़ा बहुत नॉलेज है ना, क्या चल रहा है आसपास की दुनिया में, तो ये है तो क्लियर है। तो आपके पास जो पाँच छः महीने हैं उसको यूटिलाइज करो गाइस। अगर स्पेशलाइजेशन सही से सिलेक्ट करना है तो बुक्स पढ़ो, हर स्पेशलाइजेशन की एक बेसिक बेसिक बुक्स ले लो और पढ़ो, देखो किसमें इंटरेस्ट आ रहा है। इससे भी ऊपर जाना है तो आप कुछ शॉर्ट टर्म कोर्सेज करो, है ना, जैसे कि मार्केटिंग करना है तो कुछ उससे रिलेटेड कोर्स करके देखो, फाइनेंस करना है तो फाइनेंस से रिलेटेड कोर्स करके देख लो, ऑपरेशन करना है तो उसी से रिलेटेड कोई एस ए पी सैप कोर्स करके देखो, और कुछ शॉर्ट टर्म कोर्सेज के बाद डिसाइड करो कि यार ये कोर्स में मज़ा आ रहा है कि नहीं। अगर इसमें इतना मज़ा आ रहा है तो सोचो MBA में और आगे करियर में कितना मज़ा आएगा। इसी में बोर हो गए तो आगे क्या कर लोगे, तो ये कर लो। तो बुक से स्टार्ट करो। अगर और टाइम मिल रहा है कुछ शॉर्ट टर्म कोर्सेज कर लो। शॉर्ट टर्म कोर्सेज का फायदा सिंपल है, बुक पढ़ने का फायदा क्या होगा, जो भी आगे, आगे MBA करोगे, मैंने कहा फर्स्ट ईयर तो जनरली कॉमन रहेगा, तो उस मैक्सिमम बी स्कूल में है ना, मैक्सिमम जगह, तो उसमें तो आपको क्या होगा, बुक्स आपको एक बार दे दिया, आपने पहले ही बुक पढ़ के गए हो तो आपको हर सब्जेक्ट का थोड़ा थोड़ा नॉलेज रहेगा ना। MBA में आपकी जर्नी स्टार्ट करने से पहले आपके पास नॉलेज रहेगा, तो ये फ़ायदा होगा। शॉर्ट टर्म कोर्सेज का तो इनडायरेक्टली फ़ायदा होगा, आपका प्रोफाइल बिल्ड हो रहा है ना, क्योंकि ऑलवेज आपको फिर उसका कुछ तो सर्टिफिकेशन मिलेगा, तो आगे चलकर जब जॉब आप देखोगे एक साल डेढ़ साल बाद, तो उसमें आप अपने प्रोफाइल पे ये भी तो ऐड कर सकते हो कि आपने इन इन चीज़ों में अपना कोर्सेज कर रखा है। शॉर्ट टर्म कोर्सेज तो हमेशा आपको दूसरे वे में भी हेल्प करेगा, कम से कम अपने स्पेशलाइजेशन को समझने में भी, और दूसरा यानी आपके प्रोफाइल को बिल्ड करने में भी। एंड गाइज इंटर्नशिप सबसे बेस्ट प्रैक्टिकल एक्सपोजर, इंटर्नशिप करो, खासकर उस जॉब रोल में जहां पर आप अपना MBA specialization लेना चाहते हो। अगर आप दो तीन में कंफ्यूज हो तो दो तीन इंटर्नशिप करके देखो, पहले दो महीना कहीं, पहले दो महीना अलग फील्ड में मार्केटिंग रिलेटेड, फिर दो महीना फाइनेंस रिलेटेड, जिसमें भी आप कंफ्यूज हो, और देखो कहाँ ज़्यादा मज़ा आया। मज़ा इन द सेंस नॉट अरे अरे मज़ा मतलब हंसी मजाक कहाँ के कहाँ ऐश चल रही है, मज़ा यानी काम करने में मज़ा, काम करने में इंटरेस्ट। दस से आठ का टाइम था आपका, कब दिन निकल गया पता ही नहीं चला, उसको मज़ा बोलते हैं, है ना, यार टाइम कहाँ चले जाए पता ना चले। तो यस इंटर्नशिप अगेन ये आपको इनडायरेक्टली प्रोफाइल में भी हेल्प करेगी। तो सिंपल गाइस, ये सेवन पॉइंटर्स को अगर सही से एनालाइज करो, अपने आप के साथ बैठो, अभी तो पूरा फोकस कैट पे करो गाइस। बहुत से एस्पिरेंट का स्पेशलाइजेशन सॉर्टेड है। लेकिन जो अभी भी कंफ्यूज है उनके लिए मैंने ये पॉइंटर्स बताया। पहले तो कौन सा स्पेशलाइजेशन बेस्ट है ये मत सोचो, सारे स्पेशलाइजेशन बेस्ट है। जो आज की तारीख में आ रहे हैं वो आज के हिसाब से, आज के सिनारियो, इंडस्ट्री को, इंडस्ट्री सिनारियो को ध्यान में रखते हुए आ रहे हैं, तो सारे बेस्ट हैं और इसलिए आपके सामने डिलीवर किए जा रहे हैं। अब उसमें भी कौन सा लेना चाहिए आपने पर्टिकुलर एक्स वाई जेड स्टूडेंट ने, वो डिपेंड करेगा इन फैक्टर पे, आपका इंटरेस्ट, आपकी स्ट्रेंथ, अगेन आपका ग्रेजुएशन बैकग्राउंड चेक करो उसमें मज़ा आ रहा है क्या, तो उसी से रिलेटेड अगर कोई MBA तो करो, नहीं आ रहा है तो उसको तो बिल्कुल मत करना। देन योर फैमिली बैकग्राउंड, अगर आपको अपने बिजनेस को ही ज्वाइन करना है तो ऑफकोर्स आप वैसे Specialization लो जो उसमें आपको हेल्प करे, वो आपके फैमिली बिजनेस में जो सबसे वीक पॉइंट है उसको आप जाके बेस्ट करो अपने आप को उसमें ग्रूम करके। Then long term career, again आप मैंने जैसे कहा कि इंटरेस्ट, स्ट्रेंथ, ये सब चीज़ें में आप न्यूट्रल है सर, ऐसा एज सच कुछ दिमाग में आ नहीं रहा है, कौन सा मेरा इंटरेस्ट है, क्या मेरी स्ट्रेंथ है, तो आप देखो आप अपने आप को कहाँ देखना चाहते हो, सर्विस में ही पूरा लाइफ देखना चाहते हो वो भी एकदम टॉप मोस्ट पोजीशन पे, या स्टार्टअप खुद का, या फैमिली बिजनेस, तो उससे रिलेटेड कुछ करने की कोशिश करो जो उसमें आपको, खासकर आपने जो आइडिया सोची स्टार्टअप की उसमें आपको सबसे ज़्यादा हेल्प करे, या आपने अपने आप को जहाँ पे इमेजिन किया है किसी टॉप कंपनी में जिस पोजीशन पे, उसमें आपको सबसे ज़्यादा हेल्प करे, उसके लिए आपको थोड़ा रिसर्च करना होगा। टॉप अगर खासकर जॉब करना है तो वो लोग जो अच्छे खासे पोजीशन पे पहुंच चुके हैं वो किस जर्नी के थ्रू गए हैं वो देखो, तब आपको पता चलेगा। देन गाइज नेटवर्क, यहाँ से वहाँ से, खासकर वो जिन्होंने अपने लाइफ में कुछ अचीव किया है उनसे पूछो। एंड सबसे लास्ट खुद की रिसर्च। खुद की रिसर्च कैसे है, तो हर स्पेशलाइजेशन जहाँ पर खासकर आप कंफ्यूज हो उनसे रिलेटेड बुक परचेस करो, पढ़ो, फिर उनसे रिलेटेड कुछ कोर्सेज करो, शॉर्ट टर्म कोर्सेज जहाँ पे आपको सर्टिफिकेट मिले, आपका प्रोफाइल भी बिल्ड हो, और हो सके टाइम मिले तो भाई इंटर्नशिप ही करो, पार्ट टाइम जॉब बोलो या इंटर्नशिप करो, और फिर देखो कि क्या वाकई में आपको किक मिल रही है, मज़ा आ रहा है, कंटिन्यू करो। बस मिल गया आपको आंसर कि अब आपने क्या करना चाहिए। ठीक है गाइज, अगेन ये आपको प्रोफाइल में भी हेल्प करेगा इंटर्नशिप। तो दिस आर द पॉइंटर्स. और ये था काफ़ी स्टूडेंट्स का क्वेश्चन कि सर कौन सा बेस्ट है, तो बेस्ट तो सभी है, सर कैसे सिलेक्ट करें, ये थे सेवन पॉइंटर सिलेक्ट करने के। आई होप ये वीडियो आपको काम का आएगा गाइस। कोई भी और अदर रिक्वायरमेंट है, किसी अदर चीज़ पे आपको वीडियो चाहिए, प्लीज़ कमेंट करो। Till then bye bye, good day, take care, enjoy.